Hello everyone, I am Priyankkaa Gaur. Welcome back to my channel Learning with Pace. आज हम लोग French Revolution का सेकंड पार्ट कर रहे हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने French Revolution के इंट्रोडक्शन को जाना था और सेकंड पार्ट में हम डेप्थ में जानेंगे कि French Society में रेवोल्यूशन क्यों हुआ, क्यों वहाँ के लोग इतने ज़्यादा इग्नाइटेड हो गए थे towards the king Louis sixteen, और ये रेवोल्यूशन किस तरीके से एंड हुआ, क्यों Louis XVI को एग्जीक्यूट कर दिया गया, इन सब चीज़ों को हम डेप्थ में पढ़ेंगे। और आज का जो टॉपिक है, जो टाइटल है, that is French society during the late eighteenth century. आगे टॉपिक को बढ़ाने से पहले मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं and you can follow me on Instagram as well. इन दोनों के ही लिंक, टेलीग्राम के एंड इंस्टाग्राम के दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे, फर्स्ट कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे और इन दोनों के यूज़र नेम आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। चलिए टॉपिक शुरू करते हैं। हम यहाँ पर लेट Eighteenth Century को पढ़ेंगे कि इस टाइम पीरियड में French Society के क्या हाल चाल थे, ये सब जानेंगे। पहले तो देखिए कि Eighteenth Century का मतलब क्या है। हम यहाँ पर 1700 से 1800 के टाइम पीरियड को, अ, Eighteenth Century कह रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम आज के चैप्टर में लेट Eighteenth Century की बात करेंगे। That means जो ये टाइम पीरियड है ना 1700 से 1800 का, इसके एंडिंग टाइम को लेट Eighteenth Century कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए फ्रॉम 1770 से लेकर 1800 के टाइम पीरियड को हम लेट Eighteenth Century कह देंगे। इसी टाइम पर Louis XVI France के राजा बने थे। इसी टाइम पर, मतलब इसी टाइम पीरियड के दौरान जो ये Louis XVI थे, जो किंग थे फ्रांस के, इनकी शादी हुई थी और इसी टाइम पे रेवोल्यूशन हुआ था फ्रांस में बहुत बड़ा, जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। चलिए शुरू करते हैं हमारा topic. In 1774 Louis XVI of the Bourbon family of kings ascended the throne of France. 1774 में क्या हुआ था कि जो Louis XVI थे, he occupied the throne of France, मतलब इन्होंने फ्रांस की गद्दी को संभाला था, मतलब ये फ्रांस की गद्दी पर बैठे थे। असेंडेड का मतलब क्या होता है? ऑक्यूपाई कर लेना किसी पोजीशन को। जैसे कि Louis XVI ने फ्रांस की गद्दी को ऑक्यूपाई कर लिया था as a king. Louis XVI किस डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? ये बर्बन फैमिली से, मतलब बर्बन फैमिली जो इनकी डायनेस्टी थी इससे बिलोंग करते थे। इससे पहले Louis XIV, Louis XV ये भी इसी फैमिली से बिलोंग करते थे और Louis XIV and Louis XV भी फ्रांस के राजा रहे हैं, राइट। तो Louis XVI जो थे ये बर्बन फैमिली से बिलोंग करते थे और 1774 में ही occupied the throne of France, मतलब ये फ्रांस की गद्दी पर बैठे थे। He was just 20 years old and married to Austrian princess Marie Antoinette. इनकी शादी बहुत ही छोटी उम्र में हो गई थी, 20 साल के थे, बिल्कुल बालक से बच्चे से थे ये, मतलब, अ, इतने छोटे थे कि जैसे आप अगर अभी मेरे ख्याल से अभी अगर आप नाइन्थ क्लास में हो तो आपसे दो चार साल ही बड़े थे ये। और इनकी शादी हो गई थी ऑस्ट्रियन की प्रिंसेस से। ऑस्ट्रियन क्या है, ये एक कंट्री है यूरोप कॉन्टिनेंट में, और ऑस्ट्रियन की प्रिंसेस जिसका नाम था मैरी एंटोइनेट, इनके साथ इनकी शादी हुई थी। और जब से इनकी शादी हुई, ये समझिए कि इनकी ज़िंदगी की उथल पुथल वहाँ से शुरू होने लगी थी। क्योंकि जो मैरी एंटोइनेट थी, एक तो ये बैड एडवाइज़र कही जाती है और बहुत इग्नोरेंट की क्वीन ये रही हैं। हम हालांकि आगे पढ़ेंगे कि ये इतनी इग्नोरेंट क्यों थी, क्यों लोग इनसे इतना हेट करते थे French Society में, ये सब हम जानेंगे डिटेल में, ठीक है। अभी तो हम शुरुआत में भी पढ़ रहे हैं, अभी हम धीरे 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 डिटेल में जाएंगे। तो देखिए, एक तो Louis XVI जो थे वो बहुत ही छोटी उम्र में उनको राजपाट दे दिया था, इतना बड़ा, मतलब वो फ्रांस की गद्दी पर बैठ गए थे और बहुत ही छोटी उम्र में जब 20 साल के थे इनकी शादी कर दी गई, है ना। तो यहाँ से इनकी ज़िंदगी की उथल-पुथल शुरू हो जाती है। Upon his accession the new king found an empty treasury. जब Louis XVI France की थ्रोन पर आए तो इन्होंने पाया कि जो फ्रांस की ट्रेजरी है, मतलब जो खजाना था देश का, उस टाइम पर उस देश का खजाना एकदम खाली हो चुका था, फिनेंशियल रिसोर्सेज एकदम ड्रेन हो चुके थे, कंज्यूम हो चुके थे। एक्सेशन का मतलब क्या होता है? एडवांसमेंट इन पोजीशन, मतलब एक ऊंची पद मिलना, एक ऊंची पोजीशन मिलना। और यूजुअली इस वर्ड को तब यूज़ किया जाता था व्हेन किंग और queen takes the position of the throne. अब यहाँ पर आगे आपको बताया गया है कि जब Louis XVI France की थ्रोन पर बैठे थे तो फ्रांस का खजाना जो था वो खाली क्यों था। तो यहाँ से आपको रीजंस बताए गए हैं, एक बार रीजंस भी जानते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान से सुनिएगा। Long years of war had drained the financial resources of France, कि फ्रांस के काफ़ी सारे लंबे वॉर चले थे बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ, जिसकी वजह से फ्रांस की जो फिनेंशियल रिसोर्सेज थी, फाइनेंशियल कंडीशंस थी, वो बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, ऑलमोस्ट कंज्यूम हो गई थी। अब लॉन्ग ईयर्स ऑफ वॉर का मतलब क्या है? मतलब लंबे वॉर चले थे इनके काफ़ी सारी कंट्रीज़ के साथ, जिसमें से एक है ब्रिटेन, इंग्लैंड। इंग्लैंड के साथ इनका सेवन इयर्स का प्रोलोंग्ड वॉर चला था, जिसमें फ्रांस का जो पैसा था वो काफ़ी कंज्यूम हो गया था, ख़त्म हो गया था ऑलमोस्ट। ओके, अब देखिए जब वॉर होती है तो ऐसा तो है नहीं कि वॉर हुई और हाथों से लड़ाइयाँ कर ली, है ना। वॉर के लिए आर्मी चाहिए, सोल्जर्स चाहिए, उनको मेंटेन करने के लिए पैसा चाहिए, साथ ही साथ, अ, आर्मी को वेपन्स चाहिए, है ना। तो हाथों से तो लड़ाइयाँ नहीं हो सकती ना, तो, अ, काफ़ी सारे गोला बारूद चाहिए होते हैं, एम्यूनेशन चाहिए होती है, तो उसमें काफ़ी सारा खर्चा हो जाता है। तो इसीलिए प्रोलोंग्ड वॉर की वजह से फ्रांस की जो फिनेंशियल कंडीशन थी वो खतरे में थी।
और इसी के साथ साथ added to this was the cost of maintaining an extravagant court at immense palace of Versailles. Immense palace मतलब बहुत बड़ा महल, जो कहाँ पर था? वर्साइल्स में था, जिसे वर्साइल्स पैलेस भी कहा जाता है। अभी हमने एक रीज़न तो ये जाना कि वॉर की वजह से फ्रांस की फिनेंशियल कंडीशन खतरे में थी, मतलब ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी थी फिनेंशियल रिसोर्सेज। दूसरा रीज़न ये है कि इनका एक बहुत बड़ा राजा का पैलेस था। ये एक प्लेस है वर्साइल करके, और यहाँ पर किंग का पैलेस है, इसे हम वर्साइल्स पैलेस भी कहते हैं। तो एक थोड़ा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं, है ना, डायग्राम से समझ लेते हैं। देखिए ये है French Society मान लीजिए, और यहाँ ये है सेंट्रल पार्ट। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग रहते हैं, बहुत भीड़ भड़ाका है, काफ़ी शोर शराबा है। तो इसी के पास में एक प्लेस था वर्साइल्स करके, जहाँ पर एकदम एकांत सी जगह थी। हालांकि ये मैंने डायग्राम में छोटा बनाया, बहुत बड़ा ये प्लेस था और जहाँ पर राजा का बहुत बड़ा महल बना, जिस जो है वर्साइल्स पैलेस। जब आप इसे देखेंगे ना, गूगल पर इमेजेस देखेंगे तो आप देखना कितना शानदार ये पैलेस है। तो यहाँ एकांत में राजा का पैलेस बनाया गया और ये इतना बड़ा, इतना इमेंस था कि इसको मेंटेन करने की कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती थी। और जो कोर्ट था राजा का, कोर्ट का मतलब क्या होता है, जिसमें राजा के एडमिनिस्ट्रेशन लेवल के लोग बैठते थे, है ना, एडमिनिस्ट्रेटर्स थे, अकाउंटेंट्स जो काम करते थे अकाउंट का, और जो ऑडिट का काम करते थे, है ना, और जो राजा के जैसे आर्मी सोल्जर्स हो गए, उनके ऊपर काफ़ी सारा खर्चा होता था। तो जो राजा है उसके कोर्ट का एक्स्ट्रावेगेंट खर्चा होता था, मतलब फिजूल खर्ची बहुत ज़्यादा होती थी। एक तो ये बहुत पोश तरीके से रहना पसंद करते थे राजा, राजा भी रानी भी, तो अपने पैलेस में ये लोग रोज़ रोज़ पार्टियां थ्रो करते थे, है ना, तो बहुत पोश तरीके से एक्स्ट्रावेगेंट लाइफ जीते थे, जिसकी वजह से खूब सारा पैसा इस पैलेस को मेंटेन करने में लग जाता था। तो सेकंड हमने क्या देखा रीज़न, सेकंड रीज़न है एक्स्ट्रावेगेंट जो इनका खर्चा होता था, मतलब फिजूल खर्ची जो होती थी। नेक्स्ट है under Louis sixteen France help the thirteen American colonies to gain independence from the common enemy Britain. ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Under Louis sixteen France help the thirteen American colonies to gain their independence from common enemy Britain. इसको ध्यान से सुनिए। इस लाइन का मतलब क्या है? जब फ्रांस के राजा थे Louis XVI, ठीक है, उस टाइम पर फ्रांस ने अमेरिका की हेल्प की थी।
इन्होंने 13 अमेरिकन कॉलोनीज़ को इंडिपेंडेंस दिलाई थी इन दोनों के कॉमन एनिमी से, जो था ब्रिटेन, मतलब अमेरिका एंड फ्रांस। इन दोनों का जो कॉमन एनिमी था उस टाइम पर वो था ब्रिटेन। तो फ्रांस के पास वैसे तो खुद कुछ था नहीं, खुद तो ये बिल्कुल एम्प्टी थे, इनका ट्रेजर एम्प्टी था, लेकिन फिर भी क्या किया फ्रांस ने, अमेरिका की हेल्प की, क्योंकि अमेरिका के पास उस टाइम पर इतने पैसे नहीं थे कि वो ब्रिटेन से लड़ पाए, ब्रिटेन के अगेंस्ट लड़ पाए और इससे इंडिपेंडेंस ले पाए, है ना। तो इसीलिए फ्रांस ने क्या किया, फ्रांस का ऑलरेडी दुश्मन था ब्रिटेन, तो फ्रांस ने ब्रिटेन को नीचा दिखाने या फिर ये कह लो कि ब्रिटेन को पावरलेस दिखाने के लिए अमेरिका की हेल्प कर दी। अब जब हेल्प की तो ऐसा थोड़ी ना है कि फ्रांस के सोल्जर्स जाके अमेरिका वालों के साथ मिल गए और फिर ब्रिटेन से लड़ने लगे। नो, फ्रांस ने अपनी तरफ से खूब सारा पैसा लगा दिया इस वॉर में, और खूब सारा पैसा लगाकर ही ये जो 13 अमेरिकन कॉलोनीज थी अमेरिका की, उसको इंडिपेंडेंस दिला दी फ्रॉम ब्रिटेन। अब यहाँ पर आपके माइंड में क्वेश्चन ये आ रहा होगा कि फ्रांस का एनिमी ब्रिटेन क्यों था, इसके बारे में अभी हम बात करेंगे। पर उसके साथ साथ मैं अभी एक चीज़ ये बता दूं कि जब फ्रांस ने इस 13 अमेरिकन कॉलोनीज़ की हेल्प की और ब्रिटेन से स्वतंत्रता इनको दिलाई, तो उस टाइम पर फ्रांस का इतना पैसा लग गया था कि फ्रांस कर्जे में बुरी तरीके से डूब गया था और वो कर्जा चुकाने के लिए अब फ्रांस के पास एक सिंगल पैनी भी नहीं थी। अब आपको थोड़ा सा मैं ये बता देती हूँ कि 13 अमेरिकन कॉलोनीज़ पर ब्रिटेन ने कब्जा क्यों किया हुआ था, ये भी आपको पता होना चाहिए। हालांकि हमने सेवेंथ क्लास की NCERT and eighth class के एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से इसको कंप्लीट किया था, लेकिन यहाँ पर हम दोबारा से थोड़ा सा, अ, इसको रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, एक वर्ड आपने सुना होगा कॉलोनाइजेशन, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, उपनिवेशवाद। इसका मतलब क्या होता है, मैं आपको बहुत ही इजी लैंग्वेज में समझाऊंगी। एक है पावरफुल कंट्री और एक है ऐसी कंट्री जो पावरलेस है, या ये कह लो जिसके पास पैसे नहीं हैं, या ये कह लो कि, अ, इनकी फाइनेंशियल कंडीशन तो है ही ख़राब, पुअर कंट्री जिसे आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो कॉलोनाइजेशन का मतलब क्या है कि जब एक पावरफुल कंट्री एक दूसरी फॉरेन कंट्री पर अपना रूल बनाने लगते है, उस पर कंट्रोल करने लगती है, और ये जो पावरफुल कंट्री है ये जब इस पावरलेस कंट्री या पुअर कंट्री में ऐसे रूल बनाती है जिससे यहाँ के रहने वाले लोगों को फ़ायदा नहीं होगा जो पुअर कंट्री में रह रहे हैं, बल्कि फ़ायदा किनको होगा? पावरफुल कंट्री को होगा। इसे हम कॉलोनाइजेशन कहते हैं। तो उस टाइम पर पावरफुल कंट्री कौन सी थी? ब्रिटेन थी। तो ब्रिटेन ने कॉलोनाइजेशन कर रखा था अमेरिका को, जैसे ब्रिटेन ने हमारे इंडिया पर किया था, है ना। तो ब्रिटेन ने क्या किया था कि अमेरिका की कॉलोनीज़ को अपने नियंत्रण में किया हुआ था और वहाँ पर ऐसे रूल्स बनाए जाते थे, वो रूल्स अमेरिका के लिए नहीं बल्कि खुद ब्रिटेन के लिए फ़ायदेमंद होते थे। ओके, तो उसे हम कॉलोनाइजेशन कहते हैं। फाइन, चलिए अब हम जानते हैं कि फ्रांस ने अमेरिका की जो हेल्प की थी अगेंस्ट ब्रिटेन, इसके पीछे रीज़न था कि फ्रांस का ऑलरेडी जानी दुश्मन था ये दूसरा देश ब्रिटेन। अब आपको यहाँ पर रीज़न भी पता होना चाहिए कि इन दोनों के बीच में टकराव कहाँ से शुरू हुई। थोड़ा सा इसके बारे में हम बैकग्राउंड में चलते हैं। मैं इसको एक बार इरेज कर दूं और मैं दूसरा इसमें कलर चूज़ कर लेती हूँ ताकि मैं यहाँ लिखूँ और आपको समझ में आ जाए। देखिए, Louis XVI से पहले थे जो किंग थे उनके बारे में बात कर, कर लेते हैं, Louis XIV। Louis XIV के बाद थे Louis XV, और हम Louis XVI के बारे में तो पढ़ ही रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, जो ये Louis XIV थे, इनका जो थ्रोन का टाइम था वो था 1643 से 1715, एंड Louis XV का टाइम था फ्रॉम 1715 टिल हिज डेथ 1774, ठीक है। अब जो ये Louis XIV थे, इनके टाइम पर काफ़ी सारे वॉर हुए थे। Many wars happened during that time under his reign. और इस टाइम पर जब बहुत सारे वॉर हुए, वॉर में इतना पैसा लगा कि फ्रांस के ऊपर ऋण चढ़ता गया, डेट में आता गया फ्रांस उस टाइम पर। अब फिर आते हैं Louis XV। Louis XV के टाइम पर फ्रांस की एक प्रोलॉन्ग्ड वॉर होती है जिसे हम सेवन इयर्स ऑफ वॉर भी कहते हैं। और ये सेवन इयर्स ऑफ वॉर किसके साथ होती है फ्रांस की? ब्रिटेन के साथ। यहाँ से दुश्मनी शुरू होती है। ध्यान से सुनिएगा, Louis XV के अंडर क्या होता है, सेवन इयर्स ऑफ वॉर, एक प्रोलॉन्ग्ड वॉर चलती है between France and Britain. Fine. तो इस टाइम पर हुआ ये कि जो ब्रिटेन है इसकी जीत हो जाती है और फ्रांस यहाँ पर हार जाता है। तो इसी हार का बदला लेने के लिए अंडर Louis XVI किंग जो फ्रांस है वो हेल्प करता है अमेरिकन कॉलोनीज़ की ताकि ब्रिटेन को पावरलेस शो किया जाए एंड अपनी पावर दिखाई जाए और ब्रिटेन को हराया जाए, इसे नीचा दिखाया जाए। राइट, आई होप यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि क्यों फ्रांस ने अमेरिका की हेल्प की थी और इस हेल्प में इतना सारा पैसा लग गया था कि फ्रांस ऋण से भी ऋण के नीचे डूब गया था। मतलब आप ये मानो कि इनके पास अब सिंगल पेनी नहीं थी कि ये अपना ऋण चुका सकें। तो हमने यहाँ पर तीन रीज़न जान लिए हैं, ठीक है। पहला है वॉर, दूसरा है एक्स्ट्रावेगेंट मतलब फिजूल खर्ची जो इनके कोर्ट में या एडमिनिस्ट्रेशन लेवल में होती थी, रोज़ रोज़ पैलेस में पार्टियां चलती थी, किंग और क्वीन बहुत बहुत ही पोश तरीके से रहना पसंद करते थे, इतना बड़ा महल था उसके अंदर इतनी फिजूल खर्ची होती थी, पैलेस को मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता था। थर्ड रीज़न है कि इन्होंने अमेरिका की हेल्प की थी, थर्टीन अमेरिकन कॉलोनीज़ को इंडिपेंडेंस दिलाई थी जिसमें खूब सारा पैसा लगा था, जिसमें फ्रांस ने सोचा था कि अमेरिका जब आज़ाद हो जाएगा तो ये हमें हमारा पैसा वापस कर देगा, लेकिन अमेरिका ने ऐसा नहीं किया। Now due to this reason कि इन्होंने अमेरिका की हेल्प की, उसके बाद इतना पैसा लगा तो उससे हुआ ये, the war added more than a billion livre to debt that had already risen to more than two billion livre. Livre क्या है? ये इनकी एक करेंसी थी। यहाँ पर आपको नीचे न्यू वर्ड्स में दिया हुआ है, लिवरे इनकी करेंसी थी फ्रांस की और ये 1794 में डिसकंटिन्यू हो गई थी, इसे बैन कर दिया गया था, ठीक है। मतलब फिर ये करेंसी मान्य नहीं रही थी 1794 के बाद। तो इस वॉर के बाद इनका इतना पैसा लगा कि इनके ऊपर लगभग टू बिलियन लिवरे का जो ऋण था वो मतलब जो कर्जा था वो इन पर लग चुका था। Lenders who gave the state credit now begin to charge 10% interest on loans. अब देखिए क्या हुआ कि जो लोन इन्होंने लिया हुआ था, फ्रांस ने जो लोन लिया हुआ था लेंडर्स से, लेंडर्स का मतलब क्या है, जिन्होंने पैसा दिया हुआ था, तो इन्होंने जिन जिन से पैसा लिया हुआ था या फिर जो लेंडर्स थे जिन्होंने स्टेट क्रेडिट दिया हुआ था, मतलब फ्रांस स्टेट को इन्होंने पैसा दिया हुआ था, अब वो जो लेंडर्स थे वो लोन पर टेन परसेंट का इंटरेस्ट लगाने लगे। अब सोचिए कि अगर हम हंड्रेड रुपीज़ पर टेन परसेंट का इंटरेस्ट लगाएं तो कितना हुआ, और उसी हिसाब से जब हम टू बिलियंस पर मतलब अरबों में जब टेन परसेंट का इंटरेस्ट लगाते हैं तो सोचिए कि टू बिलियन तो छोड़िए, टू बिलियन से ज़्यादा इनका इंटरेस्ट, साथ ही साथ उस इंटरेस्ट को पे करना फ्रांस के लिए उस टाइम पर बहुत भारी हो गया था।
So the French government was obliged to spend an increasing percentage of its budget on interest payment alone to meet its regular expenses such as cost of maintaining an army, the court, running government offices and universities. The state was forced to increase taxes. अब हालांकि इनके ऊपर इतना पैसा जो है वो कर्जा, मतलब हालांकि जो फ्रांस सोसाइटी है, जो फ्रेंच गवर्नमेंट है, वो इतने ज़्यादा कर्जे के अंडर डूब गई थी, साथ ही साथ उस पर टेन परसेंट जो इंटरेस्ट लग गया था, जो इंटरेस्ट भरना इनके लिए बहुत मुश्किल हो गया था। अब इस इंटरेस्ट को भरने के लिए फ्रेंच गवर्नमेंट ने क्या किया, इन्होंने बजट के परसेंटेज को इंक्रीज़ कर दिया। That means इन्होंने लोगों के ऊपर टैक्स लगाने शुरू कर दिए। अपने रेगुलर एक्सपेंसेस को तो इन्होंने कम किया नहीं, बल्कि इन्होंने अपने रेगुलर एक्सपेंसेस को तो यूं का यूं रखा, पोश तरीके से जीते रहे, अपनी आर्मी को उसी तरीके से पोश तरीके से मेंटेन करते रहे, पैलेस में रोज़ रोज़ फिर भी पार्टियां होती रहीं, किंग किंग एंड क्वीन दोनों इतने इग्नोरेंट थे। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने अपने रेगुलर एक्सपेंसेस को, मतलब अपने रेगुलर खर्चे को मेंटेन करने के लिए, आर्मी को मेंटेन करने के लिए, कोर्ट को मेंटेन करने के लिए, गवर्नमेंट ऑफिसेज को रन करने के लिए, यूनिवर्सिटीज स्कूल्स को चलाने के लिए इन्होंने क्या किया, टैक्स को बढ़ा दिया। ठीक है, किसको बढ़ा दिया, टैक्स को बढ़ा दिया। यहाँ पर देखिए कि कितना पुअर एडमिनिस्ट्रेशन था उस टाइम पे कि इन्होंने खर्चों को तो कम नहीं किया, खर्चे तो यूं के यूं जारी रहे और रेगुलर बेसिस पर इनके एक्सपेंसेस होते रहे किंग एंड क्वीन के। तो इन्होंने खर्चों को कम नहीं किया, ना ही एक्सपेंसेस को कंट्रोल किया, बल्कि रादर देन इन्होंने क्या किया, अपने एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए, अपने खर्चों को पूरा करने के लिए इन्होंने लोगों पर टैक्स लगा दिए। और टैक्स तो ऑलरेडी थे ही, मतलब उन पर जो टैक्स लगे हुए थे उसको इंक्रीज कर दिया, मतलब टैक्स का अमाउंट और ज़्यादा बढ़ा दिया। Yet even this measure would not have sufficed. Sufficed का मतलब होता है enough. French society in eighteenth century was divided into three states. Only members of third state paid tax. साथ ही साथ अब ये देखिए कि जो फ्रांस ने टैक्सेस को इंक्रीज किया था वो हर एक लोगों पर इम्प्लीमेंट नहीं था, हर एक लोगों पर लागू नहीं था। ये जो मेजर था ये सफाइज्ड नहीं था, इनफ नहीं था, मतलब हर एक लोगों पर एक तरीके से टैक्स नहीं लगा हुआ था, कुछ लोगों को कुछ प्रिविलेज मिले हुए थे। वो हम पढ़ेंगे कि किस तरीके के क्या प्रिविलेज लोगों को मिले हुए थे। French society in eighteen century, eighteenth century में जो French Society है वो तीन स्टेट में बांटी हुई थी। ठीक है, अब जैसे कि हमारे भारत में क्या था, वर्ण सिस्टम था ना, है, जिस तरीके से कास्ट सिस्टम था, उसी तरीके से फ्रांस की सोसाइटी में Eighteenth Century में थ्री स्टेट में सिटीजन्स को बांटा हुआ था और तीन स्टेट में जो थर्ड स्टेट थी सिर्फ वही स्टेट के लोग टैक्स को पे किया करते थे। तो एक बार हम जान लेते हैं कि किस तरीके से स्टेट्स को बांटा हुआ था। मैं एक बार इसको इरेज कर दूं, फिर हम इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से इनका डिवीज़न था, first state, second state and third state. ठीक है, जैसे कि हमारे यहाँ वर्ण सिस्टम था ना, वर्ण सिस्टम दैट मीन्स कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, उसी तरीके से Eighteenth Century में फ्रांस में इस तरीके से डिवीज़न था, first, second and third state करके। फर्स्ट स्टेट में आते थे क्लर्जी पीपल, मतलब जो चर्च में हायर पोजीशन पर काम करते थे। कौन सी पोजीशन पर? हायर पोजीशन पर। और यहाँ पर आप एक चीज़ और ध्यान रखना, जो मैन थे, मतलब जो मेल मेंबर थे क्लर्जी में, उनको ये प्रिविलेज था कि वो टैक्स नहीं भरेंगे। फाइन। सेकंड में थे नोबिलिटी के लोग, मतलब जो नोबल फैमिली से बिलोंग करते थे, जिनके पास खूब सारा पैसा था और ये कह लो कि जो किंग के नियर एंड डियर वंस थे, जो किंग के रिश्तेदार लगा लो, वो लोग नोबिलिटी में आते थे। ठीक है, तो किंग की पूरी फैमिली और उनके बच्चे वो सब नोबिलिटी में आते थे, जिनको टैक्स नहीं पे करना पड़ता था। अब इन दोनों को छोड़कर, नोबल पीपल एंड जो क्लर्जी मैन थे उनको छोड़कर जितने भी रेस्ट लोग थे उनकी पॉपुलेशन थी उस टाइम पर 90%। और ये 90% जो लोग थे इनमें कौन-कौन थे? इनमें थे big businessman, merchants, court officials के लोग जो थे, जो कोर्ट में काम करते थे, लॉयर्स जो थे, peasants, artisans, small peasants, landless labourers and servants. तो ये लोग टैक्स पे करते थे। आप ये कह सकते हो कि ये लोग वो थे जो अपनी लाइवलीहुड को अर्न किया करते थे, मतलब पैसा कमाकर अपना जीवन यापन करते थे। ठीक है, वो लोग थर्ड स्टेट में आते थे। एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है आपके माइंड में कि जो आर्मी थी वो कौन सी स्टेट में आती थी? आर्मी के जो लोग थे वो भी थर्ड स्टेट में आते थे। जैसा कि मैंने यहाँ पर बताया कि जो क्लर्जी मैन थे, जो चर्च में हायर पोजीशन पर थे, वो लोग फर्स्ट स्टेट में आते थे। सेकंड स्टेट में जो किंग के नियर एंड डियर वंस थे, जो उनकी फैमिली, फैमिलियल रिलेशन जिनके साथ किंग का था, वो लोग नोबल पर्सन थे। इन लोगों को छोड़कर जितने भी रेस्ट पीपल थे वो लोग थर्ड स्टेट में आते थे और वही लोग जो है टैक्स पे किया करते थे। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन ये भी आता होगा कि फर्स्ट एंड सेकंड स्टेट के लोगों को इतनी प्रिविलेज क्यों मिलती थी? क्योंकि ये लोग खुद कहते थे कि हम लोग बाय बर्थ प्रिविलेज्ड हैं कि हम ऐसी फैमिली में पैदा हुए हैं। तो ये अपने आप को दोनों ही स्टेट के लोग बाय बर्थ प्रिविलेज्ड कहते थे।
आगे बढ़ते हैं। The society of states was part of feudal system that dated back to Middle Ages and the term old regime is usually used to describe the society and institutions of France before 1789. तो फ्रांस में मिडिल एज के टाइम पर feudal system था। feudal system का मतलब क्या होता है? देखिए feudal system को समझते हैं। feudal system का मतलब होता था कि बहुत बड़ी जिसके पास बहुत सारी जिसके पास ज़मीन होती थी वो अपने अंडर पेजेंट्स रखते थे। वैसे हम अगर इसको फ्यूडलिज्म को थोड़ा सा और डिटेल में जाने तो समझते हैं कि पहले किंग होते थे, फिर महासमंताज होते थे, फिर समंताज होते थे, फिर उपसमंताज होते थे और फिर आते थे हमारे पेजेंट्स। अब जो किंग है इसके पास बहुत सारी ज़मीन होती थी, ठीक है, ये ज़मीन का पोर्शन लगा लीजिए। हर एक ज़मीन पर किंग क्या करता था, इन Feudal Lords को जो महासमंताज है, समंताज है, उपसमंताज है, इनको नियुक्त कर लिया जाता था हर एक ज़मीन पर। और फिर जो ये Feudal Lords थे ये खुद काम नहीं करते थे, ये अपने नीचे काम करने के लिए, लैंड को कल्टीवेट करने के लिए, खेती बाड़ी करने के लिए पेजेंट्स को चूज़ करते थे और ये पेजेंट्स हर एक लैंड पर काम किया करते थे। और जितना भी एग्रीकल्चर का प्रोड्यूस आता था उस प्रोड्यूस में से बहुत ही स्मॉल अमाउंट पेजेंट्स को दिया जाता था, जिससे इनका मतलब ये कह सकते हो कि रोटी, दो टाइम की रोटी हो जाए बस इतना ही, मतलब जिंदा रह सके इतना ही इनको पैसा दिया जाता था। अदरवाइज़ जो भी लार्ज अमाउंट में प्रोड्यूस होता था, एग्रीकल्चर का जो भी प्रोडक्शन होता था, उसका पैसा किंग को जाता था, किंग को टैक्स के रूप में पे किया जाता था। तो मिडिल एजेस में feudal system था वहाँ पर। और ओल्ड रेजीम, रेजीम का मतलब क्या होता है, जहाँ पर फेयर वेज से कोई चीज़ें ना की जाए, मतलब बहुत ही गलत तरीके से गलत उपयोग किया जाए, लोगों का एक्सप्लॉयटेशन किया जाए। तो ये जो ओल्ड रेजीम था ये फ्रांस में, फ्रांस के इंस्टीट्यूशन में या उस सोसाइटी में देखने को मिला बिफोर 1789, क्योंकि जो पेजेंट्स थे इनका बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन होता था, ठीक है। तो इसे हम फ्यूडलिज्म कहते हैं या feudal system कहते हैं। चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। अभी फिगर टू में हमने क्या देखा था, अभी हमने ऊपर यहाँ पर देखा था ना कि किस तरीके से तीन स्टेट में French Society को ऑर्गेनाइज किया हुआ था, राइट। तो यहाँ पर वही बात हो रही है कि French Society को Eighteenth Century में थ्री स्टेट्स में ऑर्गेनाइज किया हुआ था और जो पॉपुलेशन है उसमें से 90% पॉपुलेशन किसकी थी, पीजेंट्स की थी। Peasants made up about 90% of the population. मतलब जैसे ये 100% पॉपुलेशन हो गई, इसमें से 90% पॉपुलेशन किसकी थी? पीजेंट्स की थी। एंड बचे जो 10% है, इसमें नोबिलिटी के लोग आते थे, मतलब नोबल पर्सन आते थे, क्लर्जी मैन आते थे, या फिर वो लोग आते थे जिनके पास खूब सारा पैसा था, जो लाइक थर्ड स्टेट से बिलोंग करते थे, मतलब उनकी भी पॉपुलेशन बहुत कम थी। However only a small number of them owned the land they cultivated. जो पीजेंट्स थे, ये 90% पीजेंट्स जो थे, इनमें से बहुत ही कम फार्मर थे जिनकी खुद की अपनी ओन लैंड होती थी, खुद की अपनी ज़मीन होती थी जिस पर वो कल्टीवेट करते थे। रेस्ट फार्मर्स जो थे वो feudal system पर काम करते थे, मतलब जो समंताज या महासमंताज जो होते थे वो इनको अपनी ज़मीन पर काम के लिए लगाया करते थे। About 60% of the land was owned by nobles, churchmen and other richer member of the third estate. मतलब जो 60% लैंड एरिया है, देखिए यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखने वाली है कि ज़मीन कितना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है और सदियों से ज़मीन जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता आ रहा है। तो ज़मीन का जो 60% हिस्सा था वो किसके पास था? नोबल्स के पास था या कुछ चर्चमैन के पास था या फिर उस उन लोगों के पास था जो थर्ड स्टेट के बहुत ज़्यादा रिचर मेंबर होते थे, जिनके पास खूब सारा पैसा होता था, जैसे कि बिग बिजनेसमैन लगा लीजिए, जो मर्चेंट्स थे, जो व्यापारी थे, उनके पास ज़मीनें होती थी जिन पर ये पीजेंट्स काम किया करते थे। Next one is the members of the first two states, that is clergy, the nobility, they enjoyed certain privileges. That means कि जो फर्स्ट टू स्टेट के लोग थे, क्लर्जी मैन, नोबिलिटी मतलब जो नोबल पर्सन थे, इन लोगों को सर्टेन प्रिविलेजेस मिली हुई थी और ये कहते थे ये हमें सर्टेन प्रिविलेजेस बाय बर्थ मिली हैं, दैट मीन्स जन्मजात मिली हैं। और प्रिविलेजेस का मतलब क्या होता है? स्पेशल राइट्स। और इसमें जो स्पेशल राइट है वो एक ये था that the most important of these was exemption from paying tax to the state. मतलब इन लोगों को छूट मिली हुई थी कि ये स्टेट को टैक्स नहीं पे करते थे। एग्जैम्पशन का मतलब क्या होता है? एग्जैम्पशन का मतलब होता है छूट या इम्यूनिटी या फिर मुक्ति। तो दैट मीन्स कि जो फर्स्ट और सेकंड स्टेट के ये जो लोग थे, क्लर्जी मैन एंड नोबिलिटी, ये लोग टैक्स पे नहीं किया करते थे, इनको टैक्सेस को पे करने की एक छूट थी, एग्जैम्पशन मतलब इनको एक इम्यूनिटी थी, राइट। तो फिर टैक्स कौन पे किया करते थे? टैक्स पे किया करते थे थर्ड स्टेट के लोग। The nobles further enjoyed feudal privileges. और जो ये नोबल मैन थे एंड जो क्लर्जी मैन थे, ये फ्यूडल प्रिविलेजेस को इंजॉय किया करते थे। फ्यूडल प्रिविलेजेस का मतलब क्या होता है? ध्यान से सुनिए।
मतलब जो भी कमाई थर्ड स्टेट के लोग करते थे, जो भी ये लोग अर्न किया करते थे थर्ड स्टेट के लोग, एक बार यहाँ पर डायग्राम में चलते हैं, जो भी ये थर्ड स्टेट के लोग अर्न किया करते थे, इनसे टैक्स कलेक्ट किया करते थे फर्स्ट एंड सेकंड स्टेट के लोग। तो थर्ड स्टेट के लोगों को इन टू अपर जो स्टेट्स है, फर्स्ट एंड सेकंड स्टेट, इनको टैक्स देना पड़ता था। और इसी कलेक्शन ऑफ टैक्स को कौन इंजॉय किया करते थे? ये नोबल्स इंजॉय किया करते थे, मतलब क्लर्जीमैन एंड नोबिलिटी के लोग इस फ्यूडल प्रिविलेजेस को इंजॉय किया करते थे। They use to collect the tax from the peasants and other members of the third estate. These included feudal dues which they extracted from the peasants. अब देखिए फ्यूडल ड्यूज का मतलब क्या होता है? फ्यूडल ड्यूज का मतलब होता है जो कंपलसरी पेमेंट होती है। ध्यान से सुनिए, फ्यूडल ड्यूज का मतलब होता है जो कंपलसरी पेमेंट होती थी, और ये कंपलसरी पेमेंट थर्ड स्टेट के लोगों को देनी ही देनी पड़ती थी फर्स्ट एंड सेकंड स्टेट के लोगों को, ताकि फर्स्ट और सेकंड स्टेट के लोग, अ, जो हैं वो अपनी ज़िंदगी को अच्छे से जी पाएँ। तो कहने का मतलब है कि थर्ड स्टेट के लोग एक तो खुद ही कमाई किया करते थे और उस कमाई में से टैक्स पे किया करते थे फर्स्ट एंड सेकंड, अ, स्टेट के लोगों को। तो यहाँ से थर्ड स्टेट के लोगों के अंदर हमें एक आक्रोश देखने को मिलता है और यहीं से इनके आक्रोश को या फिर इनके जो एंगर थे, जो गुस्सा था, उसको, उसको इग्नाइट तब किए, कर दिया जाता है जब टैक्स पेमेंट को इंक्रीज़ कर दिया जाता है, क्योंकि टैक्स तो थर्ड स्टेट के लोगों को ही देनी पड़ती थी। और यहीं से थर्ड स्टेट के लोगों के अंदर एक गुस्सा आता है जब टैक्स अमाउंट और ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया जाता है to meet the regular expenses by, uh, the king और द क्वीन और द नोबल पर्सन्स और क्लर्जी मैन। तो जो ये, अ, स्पेशल प्रिविलेजेस ये लोग इंजॉय किया करते थे नोबिलिटी एंड क्लर्जी मैन, अ, इसमें फ्यूडल ड्यूज़ आते थे। फ्यूडल ड्यूज़ का मतलब है कंपलसरी पेमेंट जो थर्ड स्टेट के लोगों को देनी ही पड़ती थी, ईदर बाय कैश और बाय अदर स्टफ और सर्विसेज, ये इनको देनी ही पड़ती थी, जो ये लोग कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया करते थे? फ्रॉम द थर्ड स्टेट, जैसे कि पीजेंट से। Peasants were obliged to render services to the lord. अब ये लॉर्ड कौन है? क्लर्जी मैन भी हो गए, नोबिलिटी के लोग भी हो गए, किंग हो गए और जो फ्यूडल लॉर्ड थे, ठीक है, इनको सर्विसेज देनी ही पड़ती थी पीजेंट्स को, to work in the house and fields. तो पीजेंट्स क्या करते थे? इनके घरों में काम करते थे, इनके खेतों में काम करते थे, to serve in the army, army में, अ, ये लोग काम किया करते थे, and participate in the building roads, and जो रोड्स वगैरह बन रही होती थी उसमें ये पीजेंट्स अपनी सर्विसेज को रेंडर किया करते थे, मतलब दिया करते थे, इन सर्विसेज में ये पार्टिसिपेट किया करते थे। और स्पेशल प्रिविलेजेस कौन एंजॉय करते थे? These feudal lords.
अब यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये दी गई है कि किस तरीके से पीजेंट्स या फिर थर्ड स्टेट के मेंबर्स टैक्स पे किया करते थे और उन टैक्सेस को क्या कहा जाता था, ठीक है। The church too extracted its shares of the taxes. देखिए ऊपर जो है यहाँ पर नोबल्स के टैक्सेस की बात की गई, ठीक है, Feudal Lords के किस तरीके से टैक्सेस कलेक्ट किया करते थे पीजेंट से, उसके बारे में यहाँ पर बात की गई थी। अब बात करते हैं कि चर्च जो है वो भी टैक्स कलेक्ट करती थी फ्रॉम द पेजेंट्स, और जो ये पेजेंट्स थे जो चर्च को पैसा देते थे, टैक्सेस प्रोवाइड करते थे इनको, तो इस टैक्स को कहा जाता है Tithes, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। एंड थर्ड स्टेट के जितने भी मेंबर्स थे, सभी मेंबर्स, ऑल मेंबर्स, ये डायरेक्ट टैक्स पे करते थे एंड इनडायरेक्ट टैक्स पे करते थे। ये जो डायरेक्ट टैक्स पे करते थे स्टेट को, उसे कहा जाता था टाइल या फिर टेल। और इनडायरेक्ट जो ये टैक्सेस पे करते थे वो जैसे रोज़मर्रा के जो सामान होते हैं उन पर लगे हुए थे, जैसे कि सोल्ट, टोबैको, इन सब के कंजम्पशन पर इन थर्ड स्टेट के मेंबर्स को टैक्स देना पड़ता था, ठीक है। दोबारा से एक बार इस टैक्स वाले पार्ट को पढ़ लेते हैं। देखिए जो पीजेंट्स थे वो नोबल्स को भी टैक्स दिया करते थे, ओके, जिन्हें हम Feudal Lords भी कहते हैं, Feudal Lords को भी टैक्स दिया करते थे। एंड जो पीजेंट्स थे ये चर्च, चर्च को भी टैक्स देते थे। तो जो ये चर्च को टैक्स देते थे उसे Tithes कहा जाता था। पीजेंट्स के अलावा थर्ड स्टेट के सभी मेंबर्स जो थे वो स्टेट को डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट दोनों ही तरीके से टैक्स पे करते थे। तो जो ये थर्ड स्टेट को डायरेक्ट टैक्स पे करते थे उसे टाइल या फिर टेल, इसको कैसे भी आप प्रोनाउंस कर सकते हो, ये दिया करते थे। इस टैक्स को कहते हैं टाइल या टेल। और जो इनडायरेक्ट टैक्स ये पे करते थे स्टेट को, वो किस चीज़ पर लगे हुए थे इनडायरेक्ट टैक्सेस? वो थे एवरीडे कंजम्पशन की चीज़ों पर, जैसे कि salt and tobacco. The burden of financing activities of the state through taxes was borne by third states alone. Borne का मतलब होता है कि कौन सहन कर रहा था इन टैक्सेस को पे करना, मतलब ये टैक्स का बर्डन किसके ऊपर था, सिर्फ और सिर्फ थर्ड स्टेट के लोगों पर ही ये टैक्स लगे हुए थे। ओके, इस पिक्चर में पुअर पेजेंट्स की कंडीशन दिखाई है और ये दिखाया कि किस तरीके से ये नोबल पर्सन आराम से बैठा हुआ है, आरामदेह ज़िंदगी जी रहा है, कंफर्टेबल लाइफ जी रहा है, और किस तरीके से ये पुअर पेजेंट सारा दिन रात भर मेहनत करके जो भी प्रोडक्शन, अ, या जो भी मनी ये कमाता है उसको टैक्स के अमाउंट में इन लोड्स को ये पे करता है।
तो जो ये पुअर फेलो है ये ग्रेन्स लाता है इन लॉर्ड्स के लिए, फ्रूट्स लाता है, मनी लाता है, सैलेड्स लाता है, और जो ये फैट लॉर्ड है ये आराम से बैठ के सारी चीज़ों को एक्सेप्ट करता है, सारी चीज़ें इस पुअर पेजेंट से ले लेता है और इसको एक नज़र देखता भी नहीं है। तो यहाँ पर एक मेटाफर यूज़ किया गया है, the noble is the spider, the peasants is the fly. तो मतलब स्पाइडर किसको बोला गया है? स्पाइडर बोला है इस लॉर्ड को, और फ्लाई किसे बोला है? फ्लाई बोला है इस पीजेंट को, ठीक है। स्पाइडर मतलब मकड़ी और फ्लाई मतलब मक्खी। दैट मीन्स ये मेटाफर कैसे यूज़ किया है कि जिस तरीके से मकड़ी अपने जाल में फ्लाई को फंसा लेती है, उसी तरीके से ये जो नोबल पर्सन है ये इन पीजेंट्स को अपने जाल में फंसा लेते हैं एक स्पाइडर की तरह, और फिर इनको अपनी वेब में एंट्रैप करके इनको एक्सप्लोइट करते हैं अपने तरीके से। और यहाँ पर देखिए, the more the devil has the more he wants, मतलब इस फैट लॉर्ड के पास ऑलरेडी बहुत सारा धन यहाँ पर जमा है, लेकिन he wants more and more. तो यहाँ पर हमारा जो सेकंड पार्ट है French Revolution का वो हम यहीं पर एंड करते हैं, क्योंकि वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगी अगर हम आगे भी बढ़ेंगे। तो ये जो आगे वाला पार्ट है, आगे रेस्ट चैप्टर को हम थर्ड पार्ट में बिल्कुल कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। और फिर इसके बाद इसका डाउट सेशन ले लेंगे हम लाइव वीडियो में। एक चीज़ मुझे आपको ये बतानी है कि ये वीडियो लॉन्ग इसीलिए है क्योंकि देखिए क्या होता है ना कि कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि मैम वीडियो शॉर्ट बनाओ, कुछ कहते हैं कि मैम हर एक वर्ड का मीनिंग बताओ, और उन्हीं में से आप ही लोग हो जो ये कहते हो कि मैम लाइन टू लाइन पर बनाओ। तो अब देखिए हम history पढ़ रहे हैं, हम कोई ऐसी चीज़ नहीं पढ़ रहे, न्यूमेरिकल्स नहीं है कि मैं आपको एक न्यूमेरिकल करा दूँ और आप सारे न्यूमेरिकल्स उसी से मिलते जुलते खुद कर लें। ये history है, इसको लाइन टू लाइन पढ़ोगे तो आपको समझ आएगी अच्छे से। तो आपको नाइन्थ क्लास की history की आगे की वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। Thank you so much. This side Priyankkaa Gaur, I wish you all the best, keep learning, bye bye.